नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ samsung Galaxy S22 है, अल्ट्रा है, प्लस है, कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप hotspot का पासवर्ड चेंज कैसे कर सकते हैं अपने फ़ोन में और full setting कैसे कर सकते हैं। इसके लिए आप जाएंगे setting पे। Setting पे जाने के बाद यहाँ पे इस टाइप से ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। कनेक्शंस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे मोबाइल hotspot एंड थेटरिंग है, इस पर क्लिक कर लेंगे। मोबाइल hotspot है, आप यहाँ पे ऑन कर देंगे। ऑन करने के बाद यहाँ पे आप इसका नेम चेंज कर देंगे। आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इस पर क्लिक करके इसको कट करके हम hotspot का नेम चेंज कर लेंगे। सिक्योरिटी आ जाता है तो सिक्योरिटी आप उस कंडीशन में चेंज करके कनेक्ट कर सकते हैं जब आपका कोई भी गेमिंग डिवाइस वगैरह है या कोई भी डिवाइस है कनेक्टिंग में प्रॉब्लम हो रहा है तो आप चेंज कर सकते हैं। वी पी ए थ्री कर सकते हैं या फिर वी पी ए टू, या आप अपने अकॉर्डिंग कर लेंगे। बाकी यहाँ पे पासवर्ड आ जाता है, पासवर्ड यहाँ से देख सकते हैं और चेंज कर सकते हैं। और कम से कम एक एट डिजिट का होना चाहिए तभी ये सेव का ऑप्शन आएगा। और यहाँ पे बैंड चेंज कर सकते हैं, फाइव गीगाहर्ट्ज़ बैंड कर देंगे तो यहाँ पे आपकी स्पीड जो है कनेक्शन की वो तेज़ हो जाती है। ठीक है, एडवांस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप Set data limit कर सकते हैं। आप कितना जीबी शेयर करना चाहते हैं, पाँच सौ एम बी, तो ये एम बी के फॉर्म पे ही आता है। अगर जीबी के फॉर्म पे करना है तो एक हज़ार चौबीस, एक जी बी होता है तो एक हज़ार चौबीस एम बी लिखेंगे तो ये सेट हो जाता है। ओके कर देंगे और इसके बाद यहाँ पे ये सेट हुआ या नहीं, सेट नो लिमिट, तो यहाँ अनलिमिटेड हो जाता है। यहाँ पे मैं ओके कर देती हूँ। और यहाँ मैक एड्रेस आ जाता है, turn off when device, turn off five minute, मतलब पाँच मिनट तक अगर कोई डिवाइस कनेक्ट नहीं है तो ये अपने आप hotspot का टर्न ऑफ हो जाएगा। यहाँ पे हिडन नेटवर्क आ जाता है, वाईफाई सिक्स सपोर्ट इनेबल कर देंगे, इससे आपका नेटवर्क अच्छा हो जाता है। प्रोटेक्टेड मैनेजमेंट फ्रेम आ जाता है, power saving mode, WiFi sharing, बस सेव पे क्लिक कर देंगे तो इतनी setting यहाँ पे मिल जाती है आपको वाईफाई में। बाकी यहाँ पे क्यूआर कोड का ऑप्शन आ जाता है और यहाँ पे कनेक्टेड डिवाइस देखने को मिल जाता है, कितने डिवाइस आपके फ़ोन से कनेक्टेड हैं। और यहाँ पे क्यूआर कोड का ऑप्शन है जिससे आप बिना किसी पासवर्ड के इसको स्कैन करके कनेक्ट कर सकते हैं अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है तो। ठीक है, और किसी को शेयर भी कर सकते हैं। तो बस इतनी setting है आपके hotspot की। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।